सोशल मीडिया के जरिए लड़की को ब्लैकमेल करने की कोशिश, एक नहीं दो नहीं चार फर्जी अकाउंट से करता था मैसेज। मुम्ब्रा पुलिस ने नशे के सौदागर को किया गिरफ्तार, गांजे के साथ घातक हथियार हुआ बरामद।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. मुंबई के बांद्रा में एक लड़की को फेक इंस्टाग्राम अकाउंट से उस लड़की का वीडियो फोटो Viral करने के नाम पर डरा धमका कर ब्लैकमेल कर रहा था और उससे पैसे भी मांग रहा था, मगर लड़की ने इसकी शिकायत बांद्रा पुलिस में की और शिकायत पर क्राइम ब्रांच यूनिट 11 ने इसकी जांच पड़ताल शुरू की और साइबर सेल की मदद से आरोपी को बांद्रा से गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी का नाम कुमैल मोहम्मद हनीफ पटनी 25 वर्षीय है। इसने इंस्टाग्राम पर चार फेक आईडी बनाए थे और इसके ज़रिए एक लड़की को वीडियो का स्क्रीनशॉट भेजकर उससे उस वीडियो के ज़रिए ब्लैकमेल कर रहा था। उसका दावा था कि ये वीडियो उस लड़की का है और लड़की से पैसों की डिमांड कर रहा था, मगर लड़की ने पुलिस में इसकी शिकायत की और पुलिस ने बांद्रा से इस युवक को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं दूसरी खबर मुम्ब्रा से है, जहां मुम्ब्रा पुलिस ने एक नशे के सौदागर को गिरफ्तार किया है। ये आरोपी मुम्ब्रा के अमृत नगर का रहने वाला है। आरोपी का नाम फहाद अब्दुल शेख 30 वर्षीय है। इसके पास से सवा किलो गांजा और घातक हथियार बरामद हुए हैं। मुम्ब्रा पुलिस के पीएसआई संगम पाटिल को जानकारी मिली कि मुम्ब्रा बाजार में गांजा बेचने के लिए एक व्यक्ति आने वाला है, जिसके बाद मौके पर पुलिस वहां पहुंच गई और इस नशे के सौदागर को गिरफ्तार कर लिया है। इसके खिलाफ एनडीपीएस एक्ट की धारा 8 का 20, 22 समेत अन्य धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.